तो फ्रैंक थोड़ा समझ जाते हैं और फ्रैंक कहते हैं you sound a little bitter Taplow. Bitter मतलब तुम कड़ुआहट के साथ बोल रहे हो। साउंड करना मतलब महसूस होना। मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि तुम तुम में थोड़ी कड़ुआहट है टॉपलो, क्योंकि जिस तरीके से टॉपलो ये कह रहा है कि मैं साइंस लेना चाहता हूँ, आप साइंस को दोष दे रहे हैं, साइंस को बेकार मानते, इंटरेस्टिंग नहीं मानते, पर कम से कम सर इस किताब से तो ज़्यादा अच्छा है। तो फ्रैंक पूछते हैं किताब में तो बहुत अच्छी नहीं नहीं सर मेरा मतलब प्लॉट तो बड़ा अच्छा है, आ, मेरे कहने का मतलब कि वो पढ़ाने वाले लोग अच्छे नहीं हैं। फिर वो संभल जाता है, अपने को फिर संभालता है और फिर एक ती-, तीसरी बात बोलता है, वो ग्रीक भाषा जो है उसमें कठिन शब्द जो हैं, ग्रीक भाषा मतलब समझ लीजिए कठिन शब्द, तो ये सब समझ में नहीं आता और एक बार गलती हुई तो बड़ी पचास लाइन तक गलत, गलत हो जाता है। तो ऐसा करते हुए अफसोस के साथ कह रहा है। तो फ्रैंक कहते हैं you sound a little bitter. Bitter मतलब कड़ुआ, बिटर माने कड़ुआ। टॉपलो थोड़ा सा तुम कड़ुआहट के साथ बोल रहे हो ऐसा लगता है। टॉपलो कहता है I am rather sir, हाँ थोड़ा सा तो है मेरे को, थोड़ा सा मुझे अफसोस है, थोड़ा गुस्सा तो है सर, थोड़ी कड़वाहट तो है। I am rather sir, देखिए कैसा शब्द है, I am rather sir, yes sir, थोड़ा सा कड़वाहट तो है। फ्रैंक, कैप्टन, फ्रैंक कैप्टन, तुमने उसको रखा है अंदर? Frank, no no sir, extra work, कुछ एक्स्ट्रा काम। Frank, extra work on the last day of the school, school के आखिरी दिन में एक्स्ट्रा वर्क तुमको क्या? देखिए क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, extra work on the last day of the school, क्या बात है, आखिरी दिन कैसे? टू कीप इन, ये the highlighted word here, यहां पर उसका मीनिंग है बोलने का तरीका कि क्या, क्या तुम सजा के तौर पे यहां आए हो, क्या तुम्हें पनिशमेंट के नाम से यहां बुलाया है? तो टापलो का क्या जवाब है? Taplow says yes sir and I might be playing golf. हाँ सर, मुझे शायद इसलिए बुलाया है। You would think he would have enough to do away anyway himself, considering he is leaving tomorrow for good. For good मतलब हमेशा के लिए। कंसिडरिंग मान के चलो, मानते हुए। He is leaving tomorrow for good. देखिए फॉर का अर्थ कुछ और होता है, गुड का कुछ और है, लेकिन फॉर अर्थ का मीनिंग कुछ, फॉर फॉर गुड का मीनिंग कुछ अलग हो जाता है। फॉर गुड मतलब हमेशा के लिए। I am going to US for good, मैं हमेशा के लिए यूएस जा रहा हूँ। I have stopped eating sweets for good, मैंने हमेशा के लिए मिठाई खाना बंद कर दिया है। सो, यहाँ ये कहता है टॉपलो कि आप सोच सकते हैं, you might think he would have enough to do anyway himself, उनके पास काम करने के लिए बहुत कुछ होगा, लेकिन considering he might be leaving tomorrow for good, but oh no, I missed a day last week when I was ill. ओह ऐसा नहीं है, मैं लास्ट वीक में एक दिन मिस कर गया था। When I was ill, जब मैं बीमार था। सो here I am, इसलिए आज मैं बुलाया गया हूँ। And look at the weather sir. और ऐसा करते हुए टॉपलो जो है वो बार बार बात थोड़ी सी बदल रहा है, थोड़ा सा डॉज करने की कोशिश कर रहा है। And he says कि अब मौसम भी देखिए ना सर, आज हो सकता है मैं गोल्फ खेल रहा होता यदि ये ऐसा बुलाए नहीं होते। पिछले वीक मैं बीमार पड़ गया था, एक दिन नहीं आया था, शायद इसलिए आना पड़ रहा है। Frank, bad luck, bad luck, तुम्हारा भाग्य ठीक नहीं। Still there is one comfort. Comfort मतलब राहत। फिर भी एक राहत की बात तो है। You are pretty well certain to get your remove tomorrow. एक राहत की बात तो यह है कि तुम्हारा जो, तुमको जो रिमूव मिलना है वो कल पक्का निश्चित रूप से हट जाएगा। You are pretty well certain. Certain माने निश्चित। प्रेटी का मतलब होता है सुंदर, प्यारा, और यहां पर प्रेटी का मतलब है बहुत। My marks are pretty good, मेरे नंबर बहुत हैं। The car is pretty big, car is big, car is very big, car is pretty big, काफी बड़ी कार है। The suitcase is pretty big, not only big, pretty big. और दूसरा मीनिंग तो she is pretty cute, सो प्रेटी का अर्थ यहाँ पर देखिए तो वो कहता है bad luck still there is one comfort comfort माने राहत। यहाँ पर कंफर्ट का अर्थ है राहत। We all live in comfort हम लोग सब आराम से रहते हैं, वो दूसरा मीनिंग है। We all live in comfort वो दूसरा मीनिंग है। पर यहाँ पे कह रहा है still there is some comfort Toplow you are pretty well certain to get your remove tomorrow कल तक तुमको मिल जाएगा तुम्हारा result for being a good boy in taking extra work क्योंकि एक्स्ट्रा काम करके तुम एक अच्छे लड़के बन गए। उनकी नज़र में अच्छे लड़के बन गए। फ्रैंक कह रहे हैं टॉपलो को, देखिए कैसे कह रहे हैं कि लेकिन तुम्हारा तुम्हारा अब तुम्हारा प्रमोशन तय है। अब तुमको पास होना तय है क्योंकि तुम एक एक्स्ट्रा वर्क कर रहे हो ना। जिस काम के लिए आज आए हो एक्स्ट्रा वर्क के लिए तो वो मिस्टर हैरिस खुश हो जाएँगे एंड he will. तो इस आज जो आए हो एक्स्ट्रा काम के लिए उस पर अफसोस मत करो। गोल्फ नहीं खेल पा रहे हो तो कोई बात नहीं। इतना अच्छा मौसम है, बाहर नहीं जा रहा पर कोई बात नहीं। क्यों? क्योंकि ये एक एक्स्ट्रा वर्क का तुमको रिवॉर्ड मिलेगा, तुमको सर प्रमोट कर देंगे, पक्का है। इस पर तुरंत टॉपलो क्या कहता है, अरे sir I am not sure, मुझे कोई आ, वो नहीं है कि गारंटी नहीं लग रही है कि हाँ मैंने एक्स्ट्रा वर्क किया तो मास्टर साहब मुझे आ, पास कर देंगे। Well sir I am not sure, मुझे आ, कोई वो नहीं मिल रहा है, मतलब निश्चित नहीं लग रहा है कि ऐसा होगा। That would be true of the ordinary masters. ये जो सामान्य दूसरे टीचर थे उनके बारे में ये बात सही हो सकती है कि कुछ एक्स्ट्रा वर्क किए तो उसके बदले नंबर मिल जाए, एक्स्ट्रा वर्क किए तो उसके बदले में मुझे पास मिल जाए। होता है ना कभी-कभी ऐसा, आप लोगों को लगता है कि सर ने कुछ एक्स्ट्रा वर्क के लिए बुलाया है तो शायद उससे मुझे अच्छे नंबर मिलेंगे, कई बार ऐसा लगता है। तो यहाँ पर वही बात हो रही है, बहुत लाइट कॉमेडी है इसमें, और इस लाइट कॉमेडी के, लाइट हास्य के जरिए हैरिस का नेचर, हेडमास्टर का नेचर कितना बढ़िया यहाँ मालूम पड़ रहा है, यहाँ हम लोग सुन रहे हैं। That is something beauty about this conversation. तो जब फ्रैंक कहता है कि बैड लक कि तुम खेल नहीं पा रहे हो, मौसम में जा नहीं पा रहे हो, लेकिन फिर भी एक राहत की बात यह है कि जो तुम आज एक्स्ट्रा काम कर रहे हो ना, इसमें एक तरीके से तुमको हैरिस क्रोकर जो है वो पास कर देंगे, चिंता मत करो। टॉपलो तुरंत कहता नहीं सर ऐसी बात नहीं है, मुझे नहीं लगता ऐसा होगा, ये सब जो है ये ऑर्डिनरी मास्टर लोग के लिए ठीक है आप जो कह रहे हैं, बाकी कोई और टीचर होता तो ऐसा कर देता। They just won't dare not to give a chap a remove after his taking extra work. They just don't dare. Dare मतलब हिम्मत करना, डेयर करना मतलब ही डेयर्ड द लायन, उसने लायन को फिर लायन के सामने अपनी हिम्मत दिखाई, लायन के सामने आ गया। He dared the lion. Don't dare tell me all this, मुझे ये सब बताने की हिम्मत मत करो। Don't dare do that, ये कतई मत करना, नहीं तो तुम गिर जाओगे। Don't dare climb otherwise you will fall, चढ़ने की हिम्मत मत करना। तो देखिए बोलने का तरीका क्या है, डोंट क्लाइंब नहीं, डोंट डेयर क्लाइंब, चढ़ने की हिम्मत मत करना, बोलने की हिम्मत मत करना, छूने की हिम्मत मत करना। Don't dare touch me otherwise I slap, नहीं तो मैं तुम्हें मारूँगा, मुझे छूना मत। तो डोंट डेयर, तो यहाँ डेयर का उपयोग है। Well I am not sure that would be true of ordinary masters, all right. They just won't dare not to give a chap a remove. वो लोग एक्स्ट्रा वर्क कराने के बाद give a chap a remove after taking extra work, वो लोग हमेशा एक्स्ट्रा कराने के बाद दे देते हैं। But those sort of rules don't apply to Croak. लेकिन ये जो हेड मास्टर है मिस्टर क्रॉक, इनके मामले में ऐसा नियम लागू नहीं होता sir. Mister Crocker Harris, I asked him yesterday outright if I would be given a remove, कि मुझे पास कर देंगे क्या। कल मैंने उनसे पूछा था, आउटराइट मतलब खुलकर पूछा मैंने, कल मैंने उनसे खुलकर पूछा था कि क्या सर आप मुझे बुला रहे हैं, मुझे वो देंगे ना, पास करेंगे। And do you know what he said? और मालूम है सर उन्होंने क्या कहा? टॉपलो ये सब कहानी सुना रहा है हेड मास्टर के बारे में फ्रैंक को, और एक तरीके से आलोचना कर रहा है, लेकिन साथ ही कहता है वो नियम कानून वाले ना सर, वो बाकी लोगों जैसे नहीं हैं। He is not like other ordinary teachers. Ordinary teacher जो होते हैं कुछ काम कर दिया तो उसके बदले नंबर दे देते हैं, पास कर देते हैं, प्रमोट कर देते हैं, यहाँ पे नहीं है।
तो जब मैंने कल उनसे बिल्कुल खुल के कहा कि सर आप बुला रहे हैं एक्स्ट्रा वर्क के लिए तो मुझे पास कर देंगे ना? I will get a remove ना sir, I will get a remove ना sir. But you know what he said? तो फ्रैंक एकदम चौंक गया, क्या कहा उन्होंने? नहीं मुझे नहीं मालूम क्या कहा। नो what? टापलो फिर आगे कहता है, imitating a very gentle rather throaty voice. To imitate करना मतलब नकल करना, ऐसी वाली नकल नहीं, किसी चीज की कॉपी करना नहीं। इमिटेट करना मतलब किसी व्यक्ति के बोलचाल की शैली को, चलने चलाने की शैली को, उसके व्यवहार की शैली की नकल करना, उसे कहते हैं इमिटेट। और ये जो कई कॉमेडियंस होते हैं, ये कॉमेडियंस लोगों की आवाज़ को इमिटेट करते हैं, फिल्म के हीरो की आवाज़ों को। कई लोग बड़े-बड़े व्यक्तियों के चाल चलन चलने के तरीके की नकल करते हैं और हंसाते हैं, बोलने के तरीके की नकल करते हैं, तो ऐसी नकल को कहते हैं to imitate. Imitating is also good. We must imitate great personalities. हमें बड़े लोगों की नकल करनी चाहिए, महान लोगों की, उनके पीछे पीछे चलना चाहिए, टू इमिटेट। सो यहाँ पर टापलो से जैसे उसने पूछा क्या कहा फिर उन्होंने, जब तुमने उनसे पूछा, आ, कहा कि सर फिर आप मुझे रिमूव दे देंगे ना, तो क्या कहा? तो टापलो थोड़ा क्रॉकर हैरिस जैसा चेहरा बनाता है, बहुत सभ्य तरीके से, और थ्रोटी वॉइस, थोड़े फुली हुई आवाज़ में, हैरिस जैसा गंभीर आवाज़ में कहता है, मतलब उनकी नकल कर रहा है, my dear Taplow, I have given you exactly what you deserve, nothing no less and certainly no more. ये सेंटेंस देखिए इन्वर्टेड कॉमा में लिखा है। Taplow imitating a very gentle rather throaty voice, ये कौन सी स्टाइल में लिखा हुआ है? इटैलिक्स में। स्लैंट, टेढ़ा झुका हुआ जो अक्षर है इस तरीके का, वो इटैलिक्स कहलाता है। इटैलिक्स में लिखा हुआ हिस्सा प्ले का डायलॉग नहीं है, लेकिन प्ले की सिचुएशन का एक हिस्सा होता है। तो यहाँ पर अब नकल करते हुए वो क्या कहता है, और एग्जैक्टली जैसा क्रोकर हैरिस ने कहा उसको वैसा ही के वैसा शब्द ब शब्द वो बोल देता है। चूंकि उसने उनके वाक्य को यथावत बोला, इसलिए वह इन्वर्टेड कॉमा में है। जब किसी वाक्य को, किसी के वाक्य को हम वैसा का वैसा ही बताते हैं या लिखते हैं, लिखते हैं तो उसके उस वाक्य के दोनों तरफ हम इन्वर्टेड कॉमा लगा देते हैं। इन्वर्टेड कॉमा के अंदर का वाक्य का मतलब यह वाक्य वैसा का वैसा ही लिख दिया गया है जैसा बोला गया था। आप समझ गए? तो this is called imitating. My dear Toplow, he, I am sorry, I mean नकल करते हुए कहता है, my dear Toplow, I have given you exactly what you deserve, no less and certainly no more. मैंने तुम्हें एग्जैक्टली वही दे दिया है जो तुम्हें मिलना चाहिए, न कम और निश्चित रूप से ज़्यादा तो है ही नहीं। सर्टनली नो मोर, मोर मने ज़्यादा। नो मोर का अर्थ होता है, एक साथ यदि पढ़ेंगे तो नो मोर का अर्थ होता है स्वर्गीय हो जाना, डेथ हो जाना, मृत्यु हो जाना। That gentleman is no more. एक उपयोग ये है, no more. Because of corona he fell ill and now he is no more, मतलब स्वर्गीय हो गया, मृत्यु हो गई। यहां पर नो मोर का अर्थ है उससे ज्यादा नहीं, किससे ज्यादा नहीं, जो तुम डिजर्व करते हो। तो डिजर्व करना मतलब की पात्रता रखना, जितने की तुम पात्रता रखते हो उससे कम नहीं दिया है और ज्यादा तो दिया ही नहीं है। ऐसा क्रोकर हैरिस की नकल करते हुए टॉपलो कहता है। और ये बात टॉपलो जेंटल तरीके से कहता है, क्योंकि क्रोकर ने भी बड़े जेंटल तरीके से कहा था। जेंटल मतलब सौम्य तरीके से, सभ्य तरीके से, पोलाइट तरीके से। जेंटलमैन उसी से बना, जेंटलमैन। तो बड़े सौम्य तरीके से, जैसा कि क्रोकर जी ने कहा था हेडमास्टर ने, बिल्कुल उनकी नकल करते हुए टोपलो फ्रैंक को बता रहा है, मैं न ज़्यादा दूंगा न कम देता हूँ, और ज़्यादा तो देते ही नहीं। Do you know sir, I think he may have mark me down. आपको मालूम है सर, हो सकता है मुझे वो डाउन कर दें, रिमूव ना करें, मुझे डर लग रहा है। मार्क करना मतलब चिन्ह लगाना। He may have mark me down मतलब मुझे हो सकता है वो फेल कर दिए हो sir. Rather than up, rather than, अब देखिए यहाँ एक rather, I would rather be sleeping, यहां पर देखिए rather than, rather than up, उल्टा के बदले। I have mark me down, I think he might have mark me down rather than up.
फॉर टेकिंग एक्स्ट्रा वर्क, बल्कि वो अतिरिक्त काम के लिए मुझे नीचे कर देंगे बजाय पास करने के। आई I mean mean, मेरा ऐसा सोचना है, मैं ऐसा सोचता हूँ। I mean the man is hardly human. मेरा ऐसा सोचना है कि वो सर एक सामान्य आदमी नहीं है, एक मानव नहीं है, वो ह्यूमन नहीं है। ही ब्रेक्स ऑफ क्विकली, और ऐसा कहते हुए वो ब्रेक ऑफ मतलब रोने लगता है। ऐसा कहते हुए वो रोने मतलब टूट जा, रुआंसा हो जाता है। To break off, he breaks off. Don't break, don't break down. और ऐसा कहते हुए वो एकदम रुआंसा हो जाता है। क्या कहते हुए कि सर वो, वो सामान्य आदमी नहीं है वो, he is not a human, he is hardly human, the man is hardly human. वो हार्डली मतलब बिल्कुल भी नहीं। हार्ड और हार्डली में अंतर देखिए। हार्ड मतलब कठिन, हार्ड मतलब कड़ा। The stone is hard, you must do hard labour, कठिन परिश्रम। पर हार्डली मतलब बिल्कुल नहीं। You hardly ईट, तुम बहुत कम खाते हो। ही हार्डली स्लीप्स, वो बहुत कम सोता है। तो Mister Crocker is hardly human, वो आदमी तो है ही नहीं, बहुत कम आदमी है वो, आदमी की तरह तो है ही नहीं वो। He is hardly human sir. और ऐसा कहते हुए, ये सब कहते हुए थोड़ा सा टॉपलो जो है वो एक तरीके से रुआंसा हो जाता है। Sorry sir, I have gone too far. To go too far मतलब क्या होता है? टू गो मतलब जाना, फार मतलब दूर, टू फार मतलब बहुत दूर, बहुत दूर जाना। पर यहाँ तो वो खड़े खड़े बात कर रहा है, तो बहुत दूर कहाँ चला गया? अपनी कहानी में, अपनी बात में, अपनी बात कहते हुए मैं बहुत दूर चला गया सर, माफ करिए, ऐसा टॉपलो कहता है। मतलब मैंने कुछ ज़्यादा ही बोल दिया शायद अपने हेडमास्टर के बारे में, आप गुस्सा होंगे, मैंने कुछ ज़्यादा ही बोल दिया, आप भी सोच रहे होंगे कि मैं कैसा बेकार लड़का हूँ कि मैं अपने हेडमास्टर की आलोचना कर रहा हूँ, तो मुझे माफ़ करिए। तो टू गो टू फार मतलब कुछ ज़्यादा बोल देना, टू गो टू फार मतलब तो ज़्यादा बोल देना। और फिर उसकी आलोचना करते करते you went too far, while criticising him you went too far, उसकी आलोचना करते करते तुम बहुत दूर चले गए भाई, तुमने बहुत ज़्यादा बोल दिया। देखिए बोलने की अंग्रेजी का मज़ा इस डायलॉग्स में सब में है।
तो टॉपलो कहता है, सर सॉरी माफ़ कर दीजिए, मैंने कुछ ज़्यादा ही बोल दिया लगता है सर के बारे में। तो फ्रैंक तुरंत कहता यस मच टू फार, तुम ज़रूरत से ज़्यादा बोल गए। मच टू फार, टू भी है और मच भी है। टू मतलब बहुत और मच मतलब बहुत, यानी तुम बहुत बहुत ज़्यादा बोल गए। जैसे ही उसने कहा तो टॉपलो घबरा गया, क्योंकि एक टीचर कह रहे हैं हाँ हाँ तुम थोड़ा ज़्यादा ही बोल गए। ऐसा टीचर के कहते ही टॉपलो कहता, sorry sir, I got carried away, मैं थोड़ा बह गया था। I got to get carried away मतलब टू गेट कैरिड अवे मतलब बहकावे में आ जाना, टू गेट कैरिड अवे मतलब बह जाना, पानी में बहना नहीं, अपनी बात में बह जाना, कल्पना की उड़ान में बह जाना। I got carried away, किसी की बात में झांसे में आ जाना। कई मीनिंग है to get carried away. Sorry sir, I got carried away, मैं बोलते बोलते झांसे में आ गया और थोड़ा लंबा बोल दिया हूँ, प्लीज डोंट माइंड सर। ऐसा अब टॉपलो कहता है फ्रैंक को। इस पूरी कहानी में अभी तक यही दो कैरेक्टर हैं बस, इस पूरे प्ले में दोनों के बीच की बातचीत ही अभी चल रही है और उस बातचीत में फ्रैंक सवाल पूछ रहे हैं और टॉपलो जवाब देते हैं, और हर बार जवाब देते हुए वो हैरिस की या तो आलोचना करते हैं, लेकिन बड़े सभ्य तरीके से अपने हेडमास्टर की, और सच्चाई के आसपास घूमते हैं। तो टॉपलो कहता है sorry sir, I got carried away. To be carried away मतलब बह जाना, लय में आ जाना और उस लय में कुछ बोल देना। मैं बोलते बोलते सर कुछ ज़्यादा ही बोल गया, sorry sir. To get carried away. Don't be carried away by what you see in films. Cinema में जो देखते हो उससे उसमें मत बह जाओ। सिनेमा जो है वह रियलिटी से बहुत दूर है। Don't get carried away by the money that your father may have. आपके पिताजी के पास जो पैसा है उसके बहाव में मत बह जाओ, अपना कमाओ। Earn yourself. Don't get carried away by the praise he showered on you. उसने जो आपकी प्रशंसा की है उस प्रशंसा में मत बह जाओ मेरे दोस्त। Don't get carried away.
एक तरह की चेतावनी। टू गेट कैरिड अवे, किसी के बहाव में आ जाना, बहकावे में आ जाना, झांसे में आ जाना, लय में आ जाना, तो that is carried away. Frank कहते हैं, जैसे वो कहता है sorry sir I got carried away, Frank कहते हैं यस एविडेंटली, बिल्कुल दिखता है। एविडेंट मतलब दिखाई देना, स्पष्ट दिखाई देना। यस बिल्कुल दिखता है। He picks up a newspaper and opens it. पास में रखा हुआ पेपर खोलते हुए, पेपर पढ़ते हुए, देखिए इटैलिक्स में है फिर, टू पिक अप माने उठाना। He picks up, picks up a newspaper and opens it, और पेपर को खोलते हुए कहते हैं यस आ, तुम, आ, आ, तुमने कुछ ज़्यादा ही बोल दिया। एविडेंटली मतलब दिखाई दे रहा, स्पष्ट है। टैपलो, टैपलो कहते हैं यस सर, और क्वेश्चन मार्क है, यस सर, मतलब अब थोड़ी चिंता हो रही है उसको। फ्रैंक कहते हैं what was that Crocker Harris said to you. ये पेपर खोलते हुए फ्रैंक टॉपले से पूछते हैं कि क्रिस्टोफर हैरिस ने, क्रॉकर हैरिस ने तुमको क्या बोला था, फिर से दोहराना। आपको याद है ना, एक उद्धरण इन्वर्टेड कॉमा में जैसा हेडमास्टर ने कहा था वैसा का वैसा टॉपलो ने दोहरा दिया था। और वो प्रश्न क्या था कि क्या सर ये सब मैं एक्स्ट्रा काम करूंगा तो कल आ, मुझे आप प्रमोट कर देंगे ना, आई विल गेट रिमूव ना। और उस पर हैरिस ने क्या कहा था, उसी को फिर से पूछता है यहाँ पे फ्रैंक कि जरा बताना तो, what was that Crocker Harris said to you, कि तुम्हें क्रॉकर हैरिस ने कहा क्या था कि just repeat it would you, थोड़ा सा दोहराओ, दोहराओगे? पेपर खोलते हुए, पेपर पे पेपर को देखते हुए, बिना टॉपलो की आंख में आंख मिलाए फ्रैंक, क्योंकि वो जानना चाह रहे हैं कि हेडमास्टर किस तरीके के हैं मेरे मेरे जो इतने बड़े हेडमास्टर जिनको मैं इज्जत करता हूँ, उन्होंने जो कहा जरा फिर से दोहराना क्या कहा था। तो टॉपलो कहता, फिर से नकल करते हुए कहता, इमिटेटिंग अगेन, फिर से नकल करते हुए कहता, my dear Taplow, I have given you exactly what you deserve, no less and certainly no more.